तो यार आप लोग सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो, मैंने अपने Paytm वॉलेट से यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये अपने बैंक अकाउंट पे ट्रांसफ़र किए थे, लेकिन मेरा जो transaction है वो यहाँ पे पेंडिंग में चला गया और मेरे Paytm से यहाँ पर पैसे कट गए और मेरे बैंक अकाउंट पे पैसे नहीं पहुँचे। तो इस सिचुएशन में आपको क्या चीज़ करना है अपना पैसा वापस लेने के लिए, वो चीज़ इस वीडियो में मैं आपको लाइव जो है बताऊँगा। अगर आप वो ट्रिक अप्लाई करोगे तो अगर आपके अकाउंट से पैसा कटा होगा और आपने जहाँ ट्रांसफ़र किया होगा वहाँ पर नहीं गया होगा तो ट्रिक अप्लाई करने के बाद एक मिनट के अंदर आपको आपका पैसा जो है रिफंड मिल जाएगा। तो इसको करने के लिए आप एक काम करना, सबसे पहले अपने Paytm ऐप को ओपन करना, उसके बाद आप एक काम करना, अपना transaction ओपन कर लेना, जो आपका transaction पेंडिंग होगा, आपका पैसा कट गया होगा, उसको ओपन करने के बाद आपको सबसे ऊपर में एक ऑप्शन मिल जाएगा हेल्प का, यहाँ पर क्लिक करना। हेल्प पे क्लिक करने के बाद आपके सामने हेल्प एंड सपोर्ट का पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपको क्या करना है ध्यान से समझिएगा, तभी आपको पैसा आपका वापस मिलेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिए जाएंगे, तो इनमें से आप जो है एक ऑप्शन चूज कर लेना, issue in transferring money from wallet to bank, इसको चूज कर लेना अगर आपने वॉलेट टू बैंक से ट्रांसफर किया है तो। इसको चूज करने के बाद आपके सामने अगला ऑप्शन आ जाएगा, जहां से आप जो है चूज कर लेना ये वाला option, debited from wallet but not credited to receiver, इस ऑप्शन को चूज कर लेना। उसके बाद दोस्तों फिर से उधर से एक रिप्लाई आएगा, जहां पर आपको आपके transaction के बारे में सब कुछ जो है डिटेल में समझाया जाएगा कि कितने पैसे आपने ट्रांसफर किए थे, आपकी transaction आईडी क्या है, किस वजह से आपका transaction जो है कंप्लीट नहीं हो पाया है और कब तक आपको आपका पैसा जो है वापस मिलेगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि अगर आपका पैसा कट गया है, जहाँ पे आपने भेजा था वहाँ पे नहीं गया है, तो इसमें आपको तीन दिन का मिनिमम वेट करना होगा। तीन दिन के अंदर आपको आपका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा। ठीक है, आपको मिनिमम तीन दिन का वेट करना है, लेकिन आपको यहाँ पे तीन दिन वेट नहीं करना होगा। जैसे ही आप इतना प्रोसेस कर लेते हो तुरंत आपको आपका पैसा वापस मिल जाएगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये हमको तुरंत के तुरंत Paytm की तरफ से रिसीव हो गए रिफंड, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। ऐसा करने पे तुरंत आपको पैसा आपका मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो एक आध दिन वेट कर लेना, पैसा तुरंत आपको वापस आ जाएगा। ठीक है, ये बहुत ही कमाल का ट्रिक है, इसको अप्लाई करना। मैंने इस ट्रिक को दो तीन बार अप्लाई किया, मेरा पैसा मुझको वापस मिल गया, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको वीडियो बना के सही जानकारी दे दी जाए। I hope आप जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करना, ऐसे और वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना।